एक पक्षी अपनी चौच में समुद्र का पानी भर भर कर बाहर निकाल रहा था दूसरे पक्षी आया उसने पूछा है मित्र ये क्या कर रहे हो तो उसने बताया कि समुद्र ने मेरे बच्चों को बहा दिया है दुबा दिया है ये समुद्र मेरे बच्चों का हत्यारा है मैं इसको सुखा कर ही डम डूँगा तो दूसरे पक्षी न कहा मित्र तुम ऐसा नहीं कर सकते समुद्र काफी विशाल है और इसमें बहुत सारा पानी है तुम इसको नहीं सुखा पाओगे तो उस पक्षी ने कहा मित्र देना है तो साथ दो मुझे तुम्हारी सलह नहीं चाहिए ये बात सुनकर दूसरे पक्षी भी उसके साथ आ गया और अपनी चोंच से समुद्र का पानी भर भर कर बाहर निकालने लगा दूसरे पक्षी भी उनको देखकर और ये बात सुनकर कि ये मित्र देना है तो साथ दो सलह है मत दो ये बात सुन सुनकर सारे पक्षी आ गए और उनके साथ समुद्र का पानी अपनी चोंच में भर भर कर बाहर निकालने लगा उनकी बात सुनकर गरुड देव जो कि भगवान विश्णु के वहन है वो भी आ गए भगवान विश्णु ने पूछा कहा जा रहे हो तो उन्हेंने बताया कि ऐसे ऐसी बात है और मैं अपने पक्षियों के साथ देने के लिए जा रहा हूँ भगवान विश्णु बोले यह गरण महाराज अगर तुम चले जाओगे तो मेरा क्या होगा मेरे तो सारे काम काज ही रुख जाएंगे और फर भगवान विश्णु ने कहा कि तुम सारे छोटे-छोटे पक्षी मिलकर समदर को खाली नहीं कर पाओगे क्यों फालतू के काम कर रहे हो तो पक्षी राज गरण ने कहा है भगवान देना है तो साथ देजिए सलाह मत देजिए ग्रोड की बास सुनकर भगवान विश्णू भी पक्षीओं के साथ आ गए जब भगवान विश्णू खुद पक्षीओं के साथ आ गए तो समुदर देवता पर गट हुए और उन्होंने भगवान विश्णू से जमा माँगी, माफी माँगी और उस चिड़िया के बच्चों को वापस करती है कहने का ताथ पर ये है कि आपकी सलाह से किसी का काम हो या ना हो लेकि अगर आप किसी का साथ दे देते हैं तो उसका बड़ा से बड़ा काम बन जाता है तो इसलिए जिन्दगी मेंकभी मुका मिले तो किसी को सलाह नहीं उसका साथ दीजिए